जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Mission University यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों के सपोर्ट की वजह से आज हमारे यूट्यूब चैनल पर 1000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो चुके हैं। तो इसके लिए आप सभी को थैंक यू सो मच। आज Mission University यूट्यूब चैनल ये विश्वास दिलाता है कि आप लोगों के Entrance exam की पूरी पूरी तैयारी करवाई जाएगी, पूरी पूरे सिलेबस जो है कवर कराए जाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। इसमें कोई भी आपको कुछ भी नहीं करना, सिर्फ बैठ के मेहनत करनी है, तैयारी करनी है अच्छे से। Mission University आप सभी के साथ में है, आप लोगों को टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। हम लोगों ने एक WhatsApp group और Telegram channel भी बना रखा है। अगर आपका कोई डाउट होता है तो आप बेझिझक उस पर पूछिए, कोई भी डाउट होता है, क्योंकि हम लोग भी अपने जब एंट्रेंस देने की तैयारी कर रहे थे तो बहुत प्रकार के डाउट होते थे हम लोगों के अंदर भी, लेकिन फिर यही होता था कि हम लोगों को प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाती थी तो इधर उधर भटकते थे। लेकिन आप लोग Mission University के साथ बने हैं तो आप लोगों को टेंशन लेने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। हम लोग आपकी तैयारी के लिए पूरी पूरी टीम तैयार करके बैठे हुए हैं, तो आप लोग अपना सपोर्ट बनाए रखिए। आज हम बात करने वाले हैं इकोनॉमिक्स के कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट MCQs जो कि आपके lucknowuniversity के साथ साथ अन्य यूनिवर्सिटीज़ में भी इम्पोर्टेंट हैं। ये सभी क्वेश्चंस लगभग लगभग पूछे ही जाते हैं हर बार, तो आप लोग इन लोगों इन इस क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ के जाइएगा। हम लोग तो आपकी तैयारी कराने के लिए हैं ही। तो आज का देखते हैं हमारा जो है सिलेक्शन सीरीज़ का पहला क्वेश्चन। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, सार्वजनिक वितरण प्रणाली से वितरित अनाज पर मूल्य बढ़ाने का उद्देश्य। सार्वजनिक वितरण प्रणाली से वितरित अनाज पर मूल्य बढ़ाने का उद्देश्य है। तो हमारा पहला ऑप्शन है किसानों को आकर्षक कीमत मिले, और दूसरा ऑप्शन है अनाज के उपयोग और अनाज के उपयोग को नियंत्रित किया जा सके। तीसरा ऑप्शन है इस योजना में निहित सब्सिडी का भार कम हो सके, और चौथा ऑप्शन है इस योजना से लाभ लाभ कमाना। तो हमारा इन चारों ऑप्शन में से राइट आंसर है answer number C. Answer number C जो है हमारा राइट आंसर है, इस योजना के निहित सब्सिडी का भार कम हो सके। आइए देखते हैं हमारा अगला प्रश्न कौन सा है। हमारा अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय बागवानी मिशन का उद्देश्य नहीं है। राष्ट्रीय बागवानी मिशन का उद्देश्य नहीं है। तो हमारा पहला ऑप्शन है बागवानी क्षेत्र की समग्र वृद्धि करना, दूसरा ऑप्शन है किसानों की आय में वृद्धि करना, तीसरा ऑप्शन है क्षेत्र प्रबंधन पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट करना, और चौथा ऑप्शन है मानव संसाधन का विकास करना। तो आप सभी का इसमें से राइट आंसर है आंसर नंबर डी, मानव संसाधन विकास करना। आइए देखते हैं हमारा अगला प्रश्न कौन सा है।
अगला प्रश्न है हमारा, किसी पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र ने ऋणात्मक वृद्धि प्रदर्शित की? तो इसमें से हमारा राइट आंसर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर एक है तीसरी में, आंसर नंबर दूसरा है सातवीं में, आंसर नंबर तीसरा है पाँचवीं में और आंसर नंबर चौथा है नौवीं में। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, तीसरी में। तो इसका राइट आंसर ए हो जाएगा तीसरी में। आइए देखते हैं अगला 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 क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय हार्टिकल्चर मिशन किस पंचवर्षीय योजना में आरंभ किया गया था? तो इसका पहला ऑप्शन है ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में, दूसरा ऑप्शन है दसवीं पंचवर्षीय योजना में, तीसरा ऑप्शन है नौवीं पंचवर्षीय योजना में और चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर बी, दसवीं पंचवर्षीय योजना में। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला प्रश्न है, ऑपरेशन ग्रीन का उद्देश्य है। ऑपरेशन ग्रीन का जो है क्या उद्देश्य है? तो ऑप्शन नंबर ए है टमाटर, प्याज एवं आलू का मूल नियंत्रण। दूसरा ऑप्शन है अनाजों के मूल्य का नियंत्रण, अनाजों के मूल्य का नियंत्रण। तीसरा ऑप्शन है दलहनों के मूल्य का नियंत्रण और पाँच चौथा ऑप्शन है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा answer number A, option number A, टमाटर, प्याज एवं आलू का मूल्य नियंत्रण। आइए देखते हैं हमारा अगला प्रश्न कौन सा है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना संबंधित है। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना संबंधित है। तो हमारा ऑप्शन कौन कौन से हैं? पहला ऑप्शन है कृषि क्षेत्र में, दूसरा ऑप्शन है वित्तीय क्षेत्र में, तीसरा ऑप्शन है बैंकिंग क्षेत्र में, चौथा ऑप्शन है सार्वजनिक उपक्रमों से। तो इसमें से हमारा राइट आंसर है आंसर नंबर एक, कृषि क्षेत्र से, कृषि क्षेत्र से है। दोस्तों आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि आप लोगों को Entrance exam से लेकर कोई भी डाउट हो तो आप हमसे बेझिझक पूछिए। हम हम और हमारी पूरी टीम इसीलिए आप लोगों के हेल्प के लिए ही आई है। Mission University आप लोगों के लिए इसीलिए आप लोगों की हेल्प के लिए ही बनाया गया है। तो आप लोग विश्वास बनाए रखें और हमारे साथ प्रॉपर जुड़े रहें और वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। आइए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन कौन सा है। राष्ट्रीय किसान उद्योग का गठन कब हुआ? राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब हुआ? तो इसका पहला ऑप्शन है वर्ष 2002 में, वर्ष 2003 में, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन है वर्ष 2004 में और चौथा ऑप्शन है वर्ष 2005 में। तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा आंसर नंबर सी, वर्ष 2004 में, वर्ष 2004 में। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ।
वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा वस्त्र उद्योग केंद्र है। वर्तमान में वर्तमान में भारत का सबसे बड़ा वस्त्र उद्योग केंद्र है। तो ऑप्शन नंबर ए है अहमदाबाद, ऑप्शन नंबर बी है कानपुर, ऑप्शन नंबर सी है मुंबई, ऑप्शन नंबर डी है सूरत। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा इसमें से ऑप्शन नंबर सी मुंबई जो है हमारा राइट आंसर है। दोस्तों आप लोगों को बता दें कि हमारी जो एक नारा है Selected हैं और Selection दिलाएंगे, तो आप लोग विश्वास बनाए रखिए, ये ज़रूर काम आएगा। बस आप लोग मेहनत करते रहिए। कंपटीशन तो होता ही है पर बहुत हार्ड भी नहीं है और इजी भी नहीं है। तो आप लोग जो भी क्लासें आती हैं पूरी पूरी देखिए और उसे अच्छे से पढ़ते रहिए। आइए देखते हैं हमारा अगला प्रश्न कौन सा है। स्वतंत्र भारत की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? स्वतंत्र भारत की प्रथम औद्योगिक नीति की घोषणा कब की गई थी? तो ऑप्शन नंबर ए है उन्नीस सौ सत्तावन में, ऑप्शन नंबर बी है 1948 में, ऑप्शन नंबर सी है 1950 में, ऑप्शन नंबर डी है 1956 में। तो हमारा इसका राइट आंसर है option number option number B 1948, option number B 1948। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। भारतीय, हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन नंबर ए है नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर ए है नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर बी है मुंबई में, ऑप्शन नंबर सी है सूरत में, ऑप्शन नंबर डी है जयपुर में। तो हमारा इसमें से राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सूरत में जो है हीरा संस्थान स्थित है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा कौन सा है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भिलाई स्टील संयंत्र किस प्रकार का उपक्रम है? भिलाई स्टील संयंत्र किस प्रकार का उपक्रम है? तो ऑप्शन नंबर ए है सार्वजनिक, ऑप्शन नंबर बी है निजी, ऑप्शन नंबर सी है सहकारी, ऑप्शन नंबर डी है सार्वजनिक निजी संयुक्त। तो हमारा इसमें से राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सार्वजनिक, ऑप्शन नंबर ए सार्वजनिक। दोस्तों आप लोगों को WhatsApp group और टेलीग्राम पे ही इसकी पीडीएफ प्रोवाइड की जाएगी, तो आप लोग ग्रुप को ज्वाइन कर लें ताकि आप लोगों को पीडीएफ भी मिल सके। आइए देखते हैं आज का अगला प्रश्न, प्रश्न क्वेश्चन नंबर बारह, राष्ट्रीय निवेश कोष के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो आइए देखते हैं राष्ट्रीय निवेश कोष में कौन सा इसमें कथन सत्य है। ऑप्शन नंबर ए है, इसमें प्रत्यक्ष विदेशी निवेश से प्राप्त आय रखी जाती है। इसमें प्रत्यक्ष विदेशी निवेश से आय प्राप्त आय रखी जाती है। ऑप्शन नंबर बी, इसमें लोगों द्वारा खरीदी गई सरकारी प्रभूतियां रखी जाती हैं। ऑप्शन नंबर सी है, इसमें सार्वजनिक उपक्रमों के विनिवेश से प्राप्त होने वाली राशि रखी जाती है। ऑप्शन नंबर डी है, इस कोष का प्रबंधन रिजर्व बैंक द्वारा किया जाता है। तो हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Option number C हमारा राइट आंसर हो जाएगा। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत के महारत्न कंपनियों की संख्या कितनी है? भारत के महारत्न कंपनियों की संख्या कितनी है? तो पहला ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए छः है, ऑप्शन नंबर बी सात है, ऑप्शन नंबर सी दस है और ऑप्शन नंबर डी नौ है। तो हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number C. Option number C आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अर्थव्यवस्था के कोर क्षेत्र के अंतर्गत कौन सा उद्योग शामिल नहीं है? अर्थव्यवस्था के कोर क्षेत्र के अंतर्गत कौन सा उद्योग शामिल नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए है लौह इस्पात, ऑप्शन नंबर बी है परिवहन, ऑप्शन नंबर सी है उर्वरक, ऑप्शन नंबर डी है इस्पात। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी परिवहन। आइए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पंद्रहवां क्वेश्चन है, पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है? पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो इसका पहला ऑप्शन है ए है Manmohan Singh, option number B है Vasant Seth, option number C है शिवशंकर, ऑप्शन नंबर डी है एन के सिंह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number D, N K Singh आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर सोलह, प्रश्न नंबर सोलह है हमारा, वैट पहली बार कहाँ लागू किया गया? वैट पहली बार कहाँ लागू किया गया? तो ऑप्शन नंबर ए है जर्मनी, ऑप्शन नंबर बी है स्पेन, ऑप्शन नंबर सी है फ्रांस, ऑप्शन नंबर डी है रूस। तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा option number C France. Option number C France जो है राइट आंसर हो जाएगा। आइए चलते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। कौन सा निकाय यह निर्धारित करता है कि संघ के कर में राज्य का हिस्सा किस प्रकार का होगा? तो इसका पहला ऑप्शन है वित्त आयोग, पहला ऑप्शन है वित्त आयोग, दूसरा ऑप्शन है नीति आयोग, तीसरा ऑप्शन है चुनाव आयोग, चौथा ऑप्शन है वित्त मंत्रालय। तो इसमें से आपका राइट आंसर कौन सा होगा? तो आपका इसमें से राइट आंसर ए हो जाएगा, वित्त आयोग आपका राइट आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं अपना अगला प्रश्न। प्रत्यक्ष कर की प्रकृति कैसी होती है? प्रत्यक्ष कर की प्रकृति कैसी होती है? तो ऑप्शन नंबर ए है अधोगामी, ऑप्शन नंबर बी है प्रतिगामी, ऑप्शन नंबर सी है प्रगतिशील, ऑप्शन नंबर डी है अनुपातिक। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी प्रतिगामी, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा प्रतिगामी।
अगला प्रश्न है, भारत में बीमा क्षेत्र किसके द्वारा नियमित किया जाता है? भारत में बीमा क्षेत्र किसके द्वारा नियमित किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है I R D A, option number B है C I I, option number C है M R B I, option number D है सेबी। तो इसमें से हमारा राइट आंसर हो जाएगा answer number option number A, I R D A. आइए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज की में सूचीबद्ध होने वाली भारत की पहली सरकारी कंपनी है। तो पहला ऑप्शन है इसका विदेश संचार निगम लिमिटेड, और दूसरा ऑप्शन है महानगर टेलीफोन निगम निगम लिमिटेड, और तीसरा ऑप्शन है सेल, और चौथा ऑप्शन है हमारा डी नंबर ऑप्शन है ओ एन जी सी। तो इसका हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विदेश संचार निगम लिमिटेड। दोस्तों आज की क्लास यहीं तक। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल का सपोर्ट करते रहें। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आपको Mission University यूट्यूब चैनल पर ही सारी तैयारी कराई जाएगी। आपका कोई भी डाउट होता है हमसे बिल्कुल पूछिए। व्हाट्सएप पर आप पर्सनल पूछ सकते हैं, टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं या कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। दोस्तों तो इस सिलेक्शन सीरीज़ में आप सभी लोग अच्छे से मेहनत करते रहिए और हम तो यही कहते हैं कि Selected हैं और Selection दिलाएंगे। तो इसी होप के साथ मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद।